हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम ये डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि अगर हमें shaft की साइज पता है तो उसके लिए हम उसका bearing number कैसे सेलेक्ट करेंगे, और इसके अलावा अगर हमें bearing पता है कि इतने का bearing लगेगा तो हम ये कैसे पता करेंगे कि उसका shaft का साइज क्या होगा। दोनों एक ही चीज़ है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ये चीज़ आनी चाहिए अगर आप मैकेनिकल बैकग्राउंड से हैं तो, क्योंकि इंडस्ट्रीज़ में बियरिंग्स फिट करनी पड़ती है और कहीं ना कहीं आपको कभी ना कभी shaft का साइज और bearing number कैलकुलेट करना पड़ेगा ही। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि अलग-अलग तरीके की यहाँ पर बियरिंग्स और shaft के अरेंजमेंट्स होते हैं। तीन तरह के shaft और बियरिंग्स के कॉम्बिनेशंस को यूज़ किया जा सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ में यूज़ किया जाता है taper bore bearing with adapter sleeve, straight shaft with taper bore bearing. तो इसके बारे में हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। वन थाउजेंड से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं, bearing number में जो लास्ट के टू डिजिट होते हैं, जिसे अगर हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे bearing का आईडी आएगा, bearing का आईडी आएगा, इनर डाया आएगा, bearing का इनर डाया आएगा। फॉर एग्जांपल हम सपोज करते हैं एक bearing है हमारे पास बाईस दो सौ बारह double two two one two, तो बाईस दो सौ बारह bearing number में लास्ट के दो डिजिट यानी कि दो नंबर जो है वो बारह है। तो बारह को जब हम पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है, सिक्सटी, साठ एम एम। तो साठ एम एम उस bearing की आईडी है। तो देखिए यहाँ पर बाईस दो सौ बारह bearing है, यानी कि shaft साठ एम एम उसकी आईडी आ रही है। अगर आपकी bearing स्ट्रेट बोर bearing है, है ना, तो आपका जो shaft का साइज होगा यहाँ पर वो साठ एम एम हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है। अगर स्ट्रेट बोर बियरिंग्स है, आपको स्ट्रेट बोर बियरिंग्स को फिट करना है तो आपका जो क्या हो जाएगा, लास्ट का दो डिजिट को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, वही bearing का आईडी हो जाएगा और वही shaft का साइज भी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर सिक्सटी एम एम का shaft है, तो ये सिक्सटी एम एम के shaft में बहुत सारे बियरिंग्स लग सकते हैं, है ना, जैसे कि बाईस दो सौ बारह, बाईस तीन सौ बारह, तैंतीस सौ बारह, है ना, बत्तीस दो सौ बारह, चौंसठ बारह, तिरसठ बारह, बहत्तर बारह, बासठ बारह और तिहत्तर बारह। ये जितने भी बेयरिंग्स हैं ये स्ट्रेट बोर बेयरिंग्स है, तो straight bore bearings straight shaft में फिट होगी। अब यहाँ पर आपको ये डाउट आ रहा होगा कि इतने सारे बेयरिंग्स नंबर 60 mm के shaft में फिट हो सकते हैं, तो हम आखिर सेलेक्ट कैसे करेंगे। तो देखिए, ये टोटली डिपेंड करती है कि आपको किस इक्विपमेंट में यूज़ करना है उसको, है ना। जैसे कि आपको पंप में यूज़ करना है कि आपको उसे यूज़ करना है गियर बॉक्स में, आपको किसी पुल्ली में लगाना है उसको, तो ये सारी चीज़ें जो डिपेंड करेगी उसके एप्लीकेशन पे डिपेंड करेगी। एप्लीकेशन के हिसाब से bearing की सिलेक्शन होगी। लेकिन अगर आपका shaft एम एम का shaft है तो इतनी सारी बेयरिंग्स को आप वहाँ पर फिट कर सकते हैं। आपका स्ट्रेट shaft में स्ट्रेट बोर bearing फिट करना है तो उसका कैलकुलेशन सबसे आसान है। सिर्फ लास्ट टू डिजिट को आपको फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है और आपका shaft का साइज वहाँ पर निकल के आ जाएगा। दूसरा केस हो गया, मान लीजिए आपके पास जो bearing है वो है बाईस दो सौ बारह, लेकिन आगे में लिखा हुआ है के। इसका मतलब ये हो गया कि वो टेपर बोर bearing है। तो जब आपको अगर टेपर बोर bearing को दो तरह से फिट कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर कैलकुलेशन पूरा चेंज हो जाएगा, है ना, तो आपको समझने की ज़रूरत है यहाँ पर। अगर आपका टेपर बोर bearing है, ठीक है, और आपको टेपर shaft में फिट करना है तो वहाँ पर आपको एडॉप्टर स्लीव लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो क्या करना होगा आपको, वही सेम फॉर्मूला होगा। लास्ट के दो डिजिट को अगर आप मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से तो ये हो गया बारह पंचे साठ, यानी कि साठ एम एम के टेपर shaft में ये जो bearing है बाईस दो सौ बारह के, के यानी कि टेपर बोर bearing, ये डायरेक्ट उसमें फिट हो जाएगा, लेकिन साठ एम एम का टेपर shaft होना चाहिए। इस तरह के bearing और shaft के अरेंजमेंट का ज़्यादातर इस्तेमाल नहीं किया जाता है। सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है straight bore bearing with straight shaft और दूसरा straight shaft with taper bore bearing. इस टाइप के अरेंजमेंट में क्या होता है, स्ट्रेट shaft और टेपर बोर bearing, यानी कि bearing के आगे अगर के लगा हुआ है और आपको उसको स्ट्रेट shaft में फिट करना है तो वहाँ पर आपको एडॉप्टर स्लीव लगाना पड़ेगा। इंडस्ट्री में जो कन्वेयर बेल्ट आप यूज़ करते हैं, head pulley, tail pulley, snub pulleys, यानी कि ड्रम पुलीज में इस टाइप के अरेंजमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। इस टाइप की बेयरिंग्स का इस्तेमाल किया जाता है taper bore bearing with straight shaft. सबसे ज़्यादा इसकी कैलकुलेशन की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, तो इसको पूरा ध्यान से देखिएगा, है ना। यहाँ पर क्या है, आपका shaft जो है वो स्ट्रेट है, जबकि आपका bearing जो है, bearing का बोर टेपर है। यहाँ पे एडॉप्टर स्लीव यूज़ होता है। यहाँ पर की कैलकुलेशन थोड़ी अलग है और बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपको ज़रूरत पड़ेगी। इंडस्ट्री में कन्वेयर बेल्ट की पुलीज के अलावा सेंट्रीफ्यूगल फैंस में भी इसी टाइप की bearing अरेंजमेंट का इस्तेमाल किया जाता है। तो मैं आपको अभी बहुत ही आसान तरीके से एक एग्जाम्पल के साथ समझाने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप बिल्कुल मत करिएगा। तो मान लीजिए अगर आपका जो bearing number है बाईस दो सौ बारह के है, के है यानी कि टेपर बोर bearing है, तो उसके लिए shaft का साइज कैलकुलेट करते हैं आप, ठीक है।
बारह पंचे क्या होगा, साठ, साठ होगा। साठ जो है bearing की आईडी हो गई है। अब क्योंकि ये टेपर बोर bearing है तो यहाँ पर एडॉप्टर स्लीव लगेगा, क्योंकि इसे हमें स्ट्रेट shaft में फिट करना है, ठीक है। तो स्ट्रेट shaft में आप फिट करेंगे तो एडॉप्टर स्लीव लगेगा। तो एडॉप्टर स्लीव की थिकनेस होती है खुद की। बाईस दो सौ बारह के bearing के लिए तीन सौ बारह एच का एडॉप्टर स्लीव यूज़ किया जाएगा। तो तीन सौ बारह जो एडॉप्टर स्लीव होता है उसका खुद का थिकनेस होता है पाँच एम एम, ढाई एम एम एक साइड और ढाई एम एम दूसरे साइड, यानी कि एच तीन सौ बारह का जो आपका एडॉप्टर स्लीव होगा उसका ओ डी साठ एम एम होगा और उसका आई डी जो होगा उसमें आप पाँच एम एम कम कर दीजिए, यानी कि पचपन एम एम। तो पचपन एम एम के shaft में आपका स्लीव बैठेगा एच तीन सौ बारह और उसके ऊपर में फिर आपका bearing बैठेगा बाईस दो सौ बारह के या फिर ई के। इसका मतलब ये है कि अगर टेपर बोर bearing है तो bearing की जो आईडी आएगी, यानी लास्ट दो डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे फाइव से, बाईस दो सौ बारह, बारह पंचे साठ, तो साठ में हमें क्या करना होगा, एडॉप्टर स्लीव को माइनस करना होगा, एडॉप्टर स्लीव का थिकनेस जो कि है पाँच एम एम। तो साठ में अगर हम पाँच एम एम को माइनस करेंगे तो हमारे पास आता है पचपन एम एम, यानी कि पचपन एम एम की shaft में ये bearing लगेगी। अच्छा, अब इसमें एक और एग्जांपल देख लेते हैं, बाईस दो सौ तेरह। अब बाईस दो सौ तेरह है तो तेरह पंचे कितना हो गया, पैंसठ हो गया। तेरह पंचे पैंसठ हो गया। पैंसठ क्या है, bearing की आईडी है, लेकिन ये टेपर बोर bearing है तो इसमें हमें एडॉप्टर स्लीव यूज़ करना पड़ेगा। तो एडॉप्टर स्लीव का थिकनेस माइनस हम करेंगे। एडॉप्टर स्लीव कितने थिकनेस का है, पाँच एम एम का। तो पैंसठ एम एम में पाँच एम एम माइनस कर दिए, यानी कि साठ एम एम का shaft का ज़रूरत पड़ेगा हमें बाईस दो सौ तेरह के bearing को फिट करने के लिए। और यहाँ पर एडॉप्टर स्लीव जो यूज़ होगा वो होगा एच तीन सौ तेरह। अब देखिए आगे थोड़ा सा कैलकुलेशन चेंज होने वाला है। बाईस दो सौ चौदह bearing की अगर हम बात करते हैं जब, तो इसमें एडॉप्टर स्लीव यूज़ होता है एच तीन सौ चौदह। तो यहाँ पर से टर्निंग पॉइंट आता है इस टाइप के अरेंजमेंट में, क्योंकि यहाँ पर जैसे जैसे bearing का साइज बढ़ते जाता है, shaft का साइज बढ़ते जाता है, वैसे ही एडॉप्टर स्लीव का थिकनेस जो है वो बढ़ते जाता है। तो जब बाईस दो सौ चौदह आप bearing को यूज़ करेंगे तो उसमें जो एडॉप्टर स्लीव लगेगा एच तीन सौ चौदह, उसका जो थिकनेस होगा वो दस एम एम हो जाएगा, पाँच एम एम एक साइड, पाँच एम एम दूसरे साइड। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आईडी जो आपका आएगा bearing का बाईस दो सौ चौदह, तो चौदह को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, चौदह पंचे सत्तर। अब सत्तर आईडी है bearing की, लेकिन उसके अंदर क्या लगेगा, स्लीव लगेगा, एडॉप्टर स्लीव। तो एडॉप्टर स्लीव की थिकनेस कितनी है, दस एम एम की, पाँच एम एम एक साइड, पाँच एम एम दूसरे साइड, तो कितना हो गया, सत्तर माइनस दस, साठ एम एम।
तो बाईस दो सौ चौदह के जो bearing है आपका, या फिर ई के लिखा रहे चाहे के लिखा रहे, यानी कि टेपर बोर bearing, वो आपका फिट हो रहा है साठ एम एम के shaft में। तो अब यहाँ पर एक चीज़ आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि साठ एम एम के shaft में बाईस दो सौ तेरह भी फिट हो गया और बाईस दो सौ चौदह के भी फिट हो गया, है ना। बाईस दो सौ तेरह के और बाईस दो सौ चौदह के दोनों फिट हो रहा है। क्यों? क्योंकि तेरह में जो एडॉप्टर स्लीव की थिकनेस थी वो पाँच एम एम थी और जस्ट चौदह में क्या हुई, एडॉप्टर स्लीव की थिकनेस जो है वो दस एम एम हो गई। यानी कि साठ एम एम के shaft से जब हम थोड़े ऊपर के डाया के shaft में जाएंगे तो जो bearing यूज़ होगी उसके एडॉप्टर स्लीव की थिकनेस ज़्यादा हो जाएगी। पाँच एम एम एक साइड, पाँच एम एम दूसरे साइड, दस एम एम एडॉप्टर स्लीव की थिकनेस हो जाएगी। चलिए एक और एग्जांपल लेते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। अब बाईस दो सौ पंद्रह के bearing है आपके पास, तो पंद्रह पंचे कितना हुआ, पचहत्तर हुआ। यहाँ पर एडॉप्टर स्लीव यूज होगा एच तीन सौ पंद्रह, जिसकी थिकनेस होती है दस एम एम, पाँच एम एम इधर पाँच एम एम उधर, है ना। तो दस एम एम थिकनेस हो गई, तो पचहत्तर यानी कि पचहत्तर एम एम जो bearing की आईडी आई थी उसमें हम और माइनस कर देंगे दस एम एम, तो कितना आएगा पैंसठ। पैंसठ एम एम के shaft में आपका bearing फिट होगा बाईस दो सौ पंद्रह के। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। इस वीडियो में इतना ही। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।